NIOS से deled कर रहे हैं उन शिक्षकों के लिए Result आने से पहले एक छोटी सी बुरी खबर है। क्या है बुरी खबर, इस चीज़ को जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक ज़रूर से ज़रूर देखें। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को आपके DIGITALSCLASS में वेलकम करते हैं। Welcome to our DIGITALCLASS. हमारे DIGITALCLASS में आप सभी का स्वागत है। यहाँ हम बात करने वाले डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, जिसको शॉर्ट में deled कहते हैं। उन सारे कैंडिडेटों के लिए जो NIOS से कर रहे हैं उनके लिए आज एक इन्फॉर्मेशन लाए हैं। आप सभी का इन्फॉर्मेशन, आज जो इन्फॉर्मेशन है NIOS से जो deled कर रहे हैं फर्स्ट सेमेस्टर Result के आने के पहले शिक्षकों के लिए एक बुरी खबर है। क्या है ये खबर, इस चीज़ को जानने के लिए वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें। जैसे कि अगर आप Result का अगर हम लोग बात करते हैं तो जैसे कि Result जो है 4 अगस्त तक बताए गए थे, इकतीस इकतीस जुलाई से लेकर 4 अगस्त, उसके बाद जो है 20 अगस्त को डेट दिए गए। अब जो है नेक्स्ट 30 या 31 तक आने की संभावना है। लेकिन उससे पहले शिक्षकों के लिए एक जो है बुरी खबर है। क्या है इस चीज़ को जानते हैं और देखते हैं पूरा का पूरा मामला क्या है, किस प्रकार से यह खबर है। अंतिम तक वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें। तो चलिए उस खबर की ओर चलते हैं और पूरा का पूरा डिटेल्स में आपको समझाते हैं कि क्या चीज़ है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें ताकि जो है दूसरों के पास इसका इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। खबर चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो चाहे जैसे भी हो, हर प्रकार का को हर प्रकार की खबर देना आप सभी का कर्तव्य है, हमारा कर्तव्य है, DIGITALCLASS का कर्तव्य है, ताकि आप सभी हर बातों से अवगत रहें, ताकि किसी भी प्रकार का समस्या आपको नहीं हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं NIOS से deled करने वाले करने वाले अभ्यर्थी की होगी जांच। तो यहाँ पर यह जो है बहुत ही एक लेटेस्ट न्यूज़ है जो कि Result से पहले पहले जो है सभी शिक्षकों को, कौन सा शिक्षकों को, किस प्रकार के शिक्षकों की जांच होगी, इसी के बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए वन बाय वन करके यहाँ का जो टॉपिक्स है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर समझते हैं। यह खबर जो धनबाद की ओर से निकल के आ रहा है, यहाँ पर लिखे हुए साफ साफ कि deled से पहले थे 809 अपरिचित शिक्षक जो बढ़कर हो गए थे 5057 टीचर्स। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं राज्य परियोजना निर्देशक ने सभी डी डी एस ई को पत्र लिखा है। क्या है पत्र, आइए इसी के विषय में हम लोग जानते हैं। यहाँ पर साफ साफ लिखे हैं national institute of open schooling यानी कि NIOS से डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी deled करने वाले अभ्यर्थी की जांच की जाएगी। अभ्यर्थी की जांच की जाएगी। इस संबंध में झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक उमा शंकर सिंह ने सभी डीएसई को पत्र लिखा लिखा है। कहा है कि राज्य में कुल कुल सत्तर हजार एक सौ पचहत्तर अप्रशिक्षित शिक्षकों ने NIOS से deled के लिए आवेदन पोर्टल में स्वयं नामांकन किया है। इस कोर्स के लिए पंजीकृत अभ्यर्थी की संख्या अत्यधिक है, जिसकी जांच जांच जरूरी है। NIOS के deled deled कार्यक्रम के तहत सरकारी सरकारी सहायता प्राप्त और निजी स्कूलों में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों का का ही नामांकन या पंजीयन होना है। इसीलिए निर्णय लिया गया है कि NIOS से deled कार्यक्रम कार्यक्रम में नामांकित अभ्यर्थियों की जांच की जाएगी। अभ्यर्थी से संबंधित डाटा NIOS से लेकर संबंधित जिले के डीएसई जांच करेंगे। डीएसई यह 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 जांच रिपोर्ट 20 दिनों के अंदर पूरा करके उपलब्ध कराएंगे। रिपोर्ट मिलने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। देखिए, यह जो है, यह खबर जो है वैसे कैंडिडेट के है जो कि आप सभी पता है कि जब NIOS से जब deled का अनाउंसमेंट की गई तो उस वक्त जो है बहुत सारे जो है लोगों में जो है लोग जो है पैसे दे देकर जो है एडमिशन को करवाएगी, तो उन सभी को NIOS को लगते हैं यहाँ का जो है लगते हैं कि बहुत सारे लोग जो है फर्जी तरीके से गलत तरीके से NIOS से एडमिशन लें, क्योंकि आप सभी को पता है कि NIOS में वही कैंडिडेट एडमिशन ले सकते थे जिन जो पहले से शिक्षित थे, यानी कि पहले से किसी भी स्कूल में पढ़ा रहे होंगे, चाहे प्राइवेट स्कूल हो चाहे सरकारी स्कूल हो। लेकिन जैसे ही अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट किया गया कि NIOS ने अपना जो है deled कर रहे हैं, सारे को जो है शिक्षित करेंगे, तो उन वैसे ही जो है बहुत सारे स्कूल में बहुत सारे जगहों पर जो है बहुत सारे टीचर्स को अनाउंसमेंट की गई कि हमारे यह शिक्षक, हालांकि वो शिक्षक वहाँ के थे ही नहीं, फिर भी जो है मतलब वहाँ के शिक्षक बताकर उस डाइस कोर्ट्स के माध्यम से जो है एडमिशन वहाँ पर करा दिए गई, जिसके कारण जो है बहुत ज़्यादा शिक्षक जो है तैनात हो गए, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक जो है बढ़ोतरी होगी, जिसके कारण NIOS के द्वारा जो है बहुत ज़्यादा शंका लगे, तो वे जो है इस जांच को करवाना चाहते हैं और देखना चाहते हैं कि वाकई में कि यह जो है जांच जो है यह जांच जो है सही ही खबर मिल रही है कि गलत खबर है। तो इसका जो है आगे के कार्रवाई अगर 20 दिनों के अंदर बोले गए कि 20 दिनों के भीतर भीतर जो है इन सभी का जो जांच का जो भी रिपोर्ट पाए जाएंगे उस सभी को रिपोर्ट को जाहिर करके इसका आगे की कार्रवाई किए जाएंगे। बट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, आप अगर जेन्युइन तरीके से एडमिशन नहीं है तो आपको किसी भी बात से डरने की बात नहीं है, क्योंकि कहीं कहीं पर है स्कूल में, फिर भी आप अपने स्कूल में एक बार ज़रूर पता कर लें कि कोई ऐसे भी शिक्षक आए थे जो कि आपके अलावा भी डायरेक्टली आए और डायरेक्टली एडमिशन लिए, तो वहाँ के जो स्कूल के प्रबंधक है उनको जो एक्शन लिए जाएंगे, कुछ कार्रवाई किए जाएंगे। इसीलिए अपने स्कूल में इसके बारे में ज़रूर चर्चा करें कि इस टाइप से जो है इस टाइप से खबर आ रहे हैं, तो अपने स्कूल का प्रिंसिपल के साथ या अपने जो भी जो भी आपका शिक्षक है वहाँ पर ज़रूर इसके विषय में चर्चा करें और देखें कि किसके स्कूल में कितने कितने। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके अलावा आपके स्कूल में कहीं से बाहर से कोई ऐसे शिक्षक आए और डायरेक्टली सिर्फ NIOS के लिए जो वहाँ का शिक्षक का एडमिशन करवाएँ, तो हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
इसके साथ साथ हमारा वीडियो कैसा लगे हमें कमेंट लिखकर जरूर बताइएगा। किसी भी प्रकार का कोई भी समस्या हो NIOS से deled कर रहे शिक्षकों के लिए तो आप हमें कमेंट लिख कर लिख सकते हैं किसी भी प्रकार का अगर आपको समस्या है तो। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो के साथ, कोई एक नई जानकारी के साथ। आप सभी का Result जो है बहुत ही अच्छे आएंगे, सभी कोई पास होंगे। आप सभी अपना 504 505 का कोड को आगे का तैयारी को बरकरार रखें। Result जो है बहुत ही जल्द आने की संभावना। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.